हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आज का हमारा टॉपिक है LCM आज हम LCM के बारे हम पढ़ेंगे जो की एक्जाम में बार बार पूछा जाता है इससे आने वाले प्रशन आपको असानी से समझ में आ जाएंगे अगर आज का लेक्चर आप बहुत अच्छे से ध्यान से नोट कर लेते हैं और इसको ध्यान से समझ लेते हैं तो चलिए पिना देरी की हुए वह शुरू करते हैं आज का टॉपिक लगुत्तम सम अपवर्थ लगुत्तम का मतलब होता है सबसे छोटा सबसे छोटा ओर सम का मतलब समान एक WAY लगूष का मतलब होता है याम बाप टीकल मतलब लगुत्दम सम अपवर्थऋ इसको बोल जाता है सबसे चोटा समानल equal multiple आप मतलब से भी इसका मतलब जो इसका नाम है उससे भी आप इसका मतलब निकाल सकते हैं तो आपको easily समझ में आजाएगा सबसे छोटा equal और multiple उसे ही क्या बोलते हैं लगुत्तम समभवर्थ ठीक है तो हम एक्जामपल से समझते हैं देखिए टू और त्री इसके हम क्या लिखते हैं गुडज लिखते हैं इसका मतलब है multiple मतलब table इसकी table लिखते हैं इसकी table क्या आए दो एकम दो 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 नीच चार वोती अच्छ है दो चौके आठ दो पंचे दस बारा चौदा सोला अठारा बीस ऐसे करके इसके multiple हो सकते हैं बहुत सारे ठीक है तीन के multiple लिखिए तीन एकम तीन तीन दो नीच है इंटकनो बारा पंद्रा अठारा एककईस चौविस एंड सो ओन तो देखिए इन दोनों में common multiple common multiple मतलब समान अपवर्थ सम अपवर्थ कौन-कौन से common multiple एक देखिए छे common multiple है एक क्या है बारा common multiple है अगला देखिए अठारा भी multiple है ऐसे करके आपको आगे 24 भी मिलेगा कि यहां पर 24 तो यहां पर 24 मतलब दो और तीन के common multiple बहुत सारे हैं देखिए बहुत सारे है ना पूरी टेवल में आप देखते जाओगे तो आपको बहुत सारे common multiple मिल जाएंगी एक से multiple equal लेकिन LCM का concept क्या है उसमें होना चाहिए least लगुत्तम सबसे छोटा common multiple सबसे छोटा common multiple तो इसमें सबसे छोटा common multiple कौन सा है यह देखिए सबसे छोटा common multiple क्या है 6 उससे बड़े हैं लेकिन सबसे छोटा कौन सा है सबसे छोटा है 6 तो LCM का concept आपको समझ में आ गया least common multiple मतलब numbers जो हमको दिये जाएंगे उनके आपको multiple लिखना है और उसमें से ऐसा multiple निकालना है जो दोनों में common हो जो दोनों में वह निस्ट हो लेकिन सर्थ क्या होनी चाहिए कि वह सबसे छोटा होना चाहिए बड़े तो मिल जाएंगे हमको लेकिन सबसे छोटा जो नंबर होगा जो दोनों के में multiple में होगा वही क्या कहलाता है LCM clear एक से ज्यादा नंबर भी ले सकते हैं दो तीन आप चार ले लिजे चार अगर आप लोगे तो चारी कम चार चार दूनी आठ चार तीया बारह सोला एंड़ेश अब देखिया तीन नंबर आ रहे तो तीनों के multiple देखना पड़ेगा तो इसमें तीनो में कौन सा आ रहा है 12 12 के अलावा भी आएंगे लेकिन सबसे छोटा common multiple कौन सा आ रहा है 12 तो जितने नंबर यहां दिये हो multiple निकालने के LCM निकालने के उन सब में आपको क्या करना है उनकी factor लिखना है और उन में से सबसे छोटा common multiple find करना है तो वही क्या कहलाता है LCM कहलाता है clear next देखते हैं दोस्तों LCM निकालने की दो विदियां होती है तो मैं आज आपको दो विदियां बताता हूं दो मेठट से LCM निकालने की तो हम पहली मेठट दिखते हैं फस्ट देखिए पहली मेठट का नाम क्या है गुड़न खंड विदी गुड़न खंड विदी यह देखिए गुड़न खंड विदी इस विदी का पहला एक्जामपल यह लिखा हुआ है 12,24,16,36 का LCM फाइंड करना है हम गुड़न खंड मैठट से कैसे फाइंड करते हैं देखिए हमको करना क्या आए जैसा नाम से रिस्पस्ट है गुड़न ख गुड़न खंड मतलब फैक्टर फैक्टर मैठट इसका मतलब है इन सब के आपको क्या लिखना है फैक्टर लिखना है क्या लिखना है गुड़न खंड लिखना है तो सब के गुड़न खंड लिखोगे आप तो टू का गुड़न खंड लिखोगे तो कैसे लिखेंगे इसक 16 का कैसे लिखोगी आप 2 x 2 x 2 x 2 4 बार और 36 का 2 x 2 2 x 3 x 3 ऐसे लिखेंगे अब इसको उन थोड़ा सा systematic कर लेते हैं इसको उन क्या लिख सकते हैं 2 की पावर 2 x 3 की पावर 1 एक बार है ना 2 बार है 3 एक बार है इसको 2 की पावर 3 x 3 की पावर 1 यहाँ पर 2 की पावर 4 आ जाएगा और यह आ जाएगा 2 की पावर 2 x 3 की पावर 2 यह आ गया अब देखिए यहाँ पर है concept की LCM क्या आएगा तो गुडनखंट विदी से अगर LCM आप निकाल रहे हो तो इन सब में हम कौन सा 2 लें आपको लेना है जिस 2 में मैक्सिमम पावर लगी हो ऐसा 2 काउंट करना है जिसकी पावर मैक्सिमम हो सबसे अधिक्तम घात वाला 2 तो मैक्सिमम पावर वाला 2 कौन सा है दिहान से देखिए यह 2, 4, 3, 2 सबसे मैक्सिमम पावर क्या है 2 to the power 4 फिर लगाना into का sign अब ऐसे यही concept 3 में भी लगाईए 3 की maximum power कौन सी है 2 है तो into करके 3 की power 2 इसको solve कर लिजे यही क्या क्या लाएगा LCM तो इसको solve करेंगे यह जाएगा 16 यह जाएगा no इसको multiply करोगे आप सो क्या जाएगा 146 तो इस सबका LCM क्या आएगा 144 तो यह method कहलाती है गुड़नखंड विदी या factor विदी ठीक है देखे student second method होती भाग विदी सबसे जादा आपको इसी method का यूज़ करना है दूसरी विदी का नाम क्या है भाग विदी दो ही विदी है एक गुड़नखंड विदी होगे दूसरी होती भाग विदी सबसे जादा आपको इसी method के यूज़ करना है इस method से ही आप solve करेंगे तो असानी होगी आपको answer निकालने में चलिए देखते हैं इस method को कैसे solve किये जाता है यही question देलो आपको क्या करना इनका LCM निकालना है तो आपको इसको कैसे लिखना है 12, 24, 16, 36 इस पर लिखने का तरीका ऐसा होता है अब आपको क्या करना है इसमें सावसे छोटी संख्या जिसका भाग जाना हो उससे आपको भाग देते जाना है जहां नहीं जा रहा वहां आपको भाग नहीं देना है लेकिन भाग पूरा पूरा जाना चाहिए तो देखिए 2 का भाग चला जाएगा देखिए students भाग देने का मैंने अलग से एक lecture अपडोर्ट किया है उसका नाम है विवाज अक्ता के नियम तो आप भाग देने के नियम वाला लेक्चर देख लीजे अगर आप वो लेक्चर देख लेंगे तो आपको LCM निकालने में बहुत आसानी होगी और सबसे पहले आपको अपना basic strong करना होगा तो भाग देने के नियम आपको पता होना चाहिए जब आपको भाग देने के नियम मालूम होगे तब ही आप उसके क्या कर सकते हैं फैक्टर निकाल सकते हैं तो आप वो लेक्चर को देख लीजे तो आपको भाग देने की method पता चल जाएगी चलिए देखते हैं 2 से भाग दोगे 6 ये 12 ये 8 और ये 18 फिर से 2 से भाग देंगे दो ती अच्छे उसंग बारा दुच्व के ठारा दो इन है अब यहां पर नहीं ठेक है अभी टू से भाग जाएगा देखो तीन में भाग नहीं जाएगा तो आप तीन को एज दिस रिड लिग दो छे में भाग जाएगा से ला फिर यार में जा यहां ही एग लिग वाट और याân रही है आपको सबसे चोटे नंबर से भाग देना है सबसे चोटे नंबर से आप बोलोगे चार का भाग वी तो जा रहा है लेकं चार से च्छोटा 2 है दो डी जा रहा है ऐसा इसलिए होता है कि आपको सबसे छोटे नंबर से भाग देना है कई बार आप बड़े नंबर से भाग देते हो तो LCM गलत आ जाता है उसके लिए आपको क्या करना है हमेशा छोटा नंबर प्रिफर करना है छोटे नंबर से भाग दोगे क्योंकि बड़े नंबर का भाग क इसमें चला जाएगा, अब किसका भाग जाएगा, तीन का, तो तीन का भाग दोगे, तो एक, ये एक, ये भी एक और ये तीन, एक बार और जाएगा, तीन का भाग, सब जगह क्या जाएगा, वन वन आ जाएगा, तो ये जो आया है आपका, ये ही क्या है LCM, बस इसको आप क् मिल्टिप्लाइट करलो और जब तक आपको बहुजाना जो ही एक अगर जारि कर देखिए अ स्टूंपल देखिए इसकी एक sort trick होती है, वो sort trick आपको मैं बता देता हूँ, तो आपको आसानी होगी, पर आप sort trick से, अगर बहुत urgent हो, या समय ना बचा होता है, आप sort trick के use करें, नहीं तो आप भाग विदी से ही निकालिए, LCM वो ज्यादा अच्छा होता है, और उससे answer एकदम सही निकलता है, sort आपको LCM निकालना है, तो आप बड़े number को ले लिजे, बड़ा number ले लिजे, और इसी का पहाड़ा पढ़िए, table, इसका table आप पढ़ते जाईए, ऐसा number ढूणना है हमको, जिसमें इन तीनों का divide चला जाए, तब तक इसका table पढ़ना है, पहाड़ा पढ़ना है, जब तक जाए, जिसमें तीनों का divide न चला जाए, वो ही LCM होता है, कैसे, देखो 20 का एक बार पढ़ो, अच्छा, शुरुआत हम इसा आपको एक से ही करनी है, 20 एकम 20, आप 20 दूनी 40 नहीं करेंगे, हम इसा 1 से 20 एकम 20, 20 एकम 20, 12 का भाग जाएगा 20 में, नहीं जाएगा, इसका 20, 30, 60, 12 से भाग जा रहा है, 12, 55, 15, 64, और 20, 30, 60, तो यही है LCM, यह सौट ट्रिक है, आप इसको एपलाई कर सकते हैं, बड़े नंबर का पहाड़ा पढ़ना एक से, और चेक करना है कि तीनों का भाग जा रहा है कि नहीं, जहां तक पहाड़ा कहां तक पढ़ना है, जब त सबसे बड़ा नंबर, सबसे बड़ा नंबर है नहीं, उसको ले बते करव लो और उसी का आपको टेवल पढ़ना है, तो आपको ट्रो कईबले लिए, एक बार ने विण को टो की पावर सेवन में, पहाग चला जाओ एक स्मय हें, चला जाएगा कि यह सात बार है यह दो बार है, तो आर जो इसको काटो DAN ten पांच बार बचश्य वहां मतलब जब हाग जा रहा है तो तो कि पावर 7 में इसका भाग चला जाएगा इसका भी चला जाएगा इसका भी और इसका भी सबका चला जाएगा इसका मतलब जब बेस सेम हो आधार एक सा हो तो जो मैक्सिमम पावर होती है मैक्सिमम पावर वो ही क्या बन जाती है LCM मिल जाती है मतलब base same है power बढ़ते करम में लिखी हुई है या घटते करम में हमको देखना है सबसे maximum power वाला कौन सा है तो वो ही क्या कहलाएगा LCM कहलाएगा next question देखिए 3 to the bar minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 का LCM बताने हमको यहाँ पर base same है base क्या है same तो आप बोलेंगे सर 3 to the power minus 5 LCM हो जाएगा 3 to the power minus 5 लेकिन यह answer गलत है क्यों गलत है मैंने बोला base same हो तो power आपको maximum लेना है तो सर maximum ही तो ले रहे है नहीं negative वाला जब भी आता है तो negative number जितना ज़्यादा बड़ा होगा वो उतना ही छोटा होता है और जितना number छोटा होता है वो उतना ही बड़ा होता है इन सब में बड़ा digit कौन सा है ये वाला इन सब में बड़ा digit कौन सा है 3 to the power minus 2 तो minus में जब आएगा तब आपको धिहान रखना है कि minus वाला जो सबसे छोटा number होता है वो ही सबसे बड़ा होता है लेना बड़ा ही है लेकिन आपको minus sign देखके चलना है देखिए यह number line है 1, 2, 3 यह positive digit है plus वाली यहां कौन से होते हैं यहां minus वाली होते हैं minus होते हैं तो minus 5 देखिए minus 5 0 के दूर है ना 0 से यह positive rate है यह negative है आप negative की तरफ आओगे तो आप छोटे होते जाओगे तो minus 5 क्या है छोटा number है लेकिन minus 2 0 के पास में है positive के यह बड़ा number है इस तरफ बड़ोगे तो number बढ़ता जाएगा इस तरफ आओगे तो number छोटा होता जाएगा next question देखिए students यहाँ पर 2 की पावर 3, 3 की पावर 4, 5 की पावर 2 का LCM बताना है यहाँ आप देखिए base सेम नहीं है यह ना base क्या है? तो जब base सेम ना हो base सेम ना हो तो आपको इनको direct multiplied कर देना है इसको आप direct क्या करोगे multiplied कर दोगे वो ही क्या बन जाएगा? LCM 8 into यह आप multiplied कर दोगे direct यही क्या बन जाता है हमारा? LCM बन जाता है ठीक है? next question देखिए students हमको question पहचानना है कि question LCM का है या नहीं है तो उसके लिए मैं आपको keyword बता देता हूँ जब भी यह word आपको देखने मिल जाए छोटी से छोटी छोटी से छोटी संख्या जब भी यह word आजाए तो आप समझ जाना वहाँ पर क्या निकालना है हमको LCM निकालना है तो इस question में देखिए वह छोटी से छोटी संख्या ग्याद करें जिसमें 2, 3, 4 और 5 का भाग चला जाए इसका मतलब यह है कि हमको इनका क्या करना है LCM निकालना है यह ना छोटी से छोटी संख्या least common multiple तब ही तो भाग जाएगा तो आप इनका LCM निकालोगे 2 into 3 into 4 into 5 यह भाग विदी से निकाल लेना मैं direct बता रहा हूँ कितना आएगा माच्चों के 20 ती है 60 दूनी 120 यह आग्या अंसर देखें स्टुडेंट्स नेक्स सवाल है वह छोटी छोटी संख्या ग्याद करें जिसमें 12, 24, 36, 45 से भाग देने पर 6 सेज बचे अभी सवाल वह है छोटी से छोटी मतलब LCM लेकर पूरा पूरा भाग ना जा करके कितना सेज बचना चाहिए 6 तो इस सवाल में क्या करेंगे आप सबसे पहले छोटी से छोटी है इसका मतलब यह जो numbers लिखे हैं उन सब का आप क्या निकालेंगे LCM इसको आप भाग विदी से सॉल्व कर लेना LCM मैं इसका डारेक्ट लिख दे रहा हूँ कितना आएगा 360 लेकिन देखिए इन numbers से इसमें तो पूरा भाग चला जाएगा हमको 6 6 चाहिए ना तो इसमें 6 जादा होना चाहिए तब तो हम उसको बोलेंगे आप भाग दोगे तो हमेशा क्या बचेगा रेमेंडर बचेगा देखिए स्टूडिन नेक्स टाइप है यह बहुत इंपोर्टेंट है मैं आपको यहाँ पर टाइप्स बताते जा रहा हूँ कि किस किस तरह की सवाल आ सकते हैं इन टाइप्स को आप पढ़ लीजे LCM के maximum question इसमें से ही cover हो जाते हैं और मैं एक दो lecture और डालूँगा जिसमें आपको मैं LCM और HCF दोनों की practice set कराऊंगा जो exam में question आये हुए हैं और जो किस तरह से question बन सकते हैं दोनों के तो मैं यह type बता रहा हूँ आप इसको बहुत अच्छे से note कर लीजे copy में और इनी type को revise करिए हर exam में यही type पूछे जाते हैं इतना अगर आप कर लेते हैं तो आपको exam में कोई दिक्कत नहीं होगी और कुछ मैं practice set कराऊंगा तो वहाँ पर भी आप note कर लेना उससे बाहर सवाल नहीं आता exam में आप इसको बहुत अच्छे से prepare कर दिए ठीक है यह type देखिए वह चोटी से चोटी संख्या चोटी चोटी आगे मतलब क्या निकालना है आपको LCM निकालना है ग्यात करो जिसमें 28, 32, 63 से भाग देने पर 17, 34, 31 तदा 52 से बचे इसमें तो 4 डिजिट है इसमें भी 4 डिजिट है अब करना क्या है तो इसका तरीका यह है आपको यह 28 का इससे डिफरेंस निकालना है 28 माइनस 17 यह 35 का दूसरे बाले से 39 माइनस 24 42 का 31 से और 63 का 52 से यह डिफरेंस आप निकालेंगे कितना आएगा सब में क्या आ रहा है 11 यहां से आपको एक चीज पता चल गई कि आपको क्या है सब में कॉमन हा रहा है एक चीज 11 मतलब यह 11 का ही खेल है तो आप क्या करोगे सबसे पहले आप इसका LCM ले लो इन सब का LCM ले लो आप LCM ले ओगे तो कितना आएगा 28 35 42 और 63 मैं इसका LCM आपको निकाल के बता दे रहा हूं कितना आएगा देखिए साथ चोके अट्ठाइस चंग बयाले साथ नहीं दिरेशट दो से जाएगा दो दो नी चार यहां नहीं जाएगा भाग तो ऐसी लिख दिंगे दो ती अच्छा है और यह ना यहां दो से फिर से चला जाएगा अब पांच से जाएगा जब तक एक ना आ जाए तब तक आपको डिवाइट देते रहना है यह एक आ गया इसमें नहीं देना है यह एक आ गया यह तीन आ गया फिर से भाग दोगे तीन यह वन वन हो जाएगा सब यही मल्टिप्लाइ कर दो क्या जाएगा हमारा LCM आ जाएगा यह आएगा बारा सो साथ ठीक है स्टुडेंट्स यह बारा सो साथ तो LCM आया है अब आपको करना क्या है आगे यह जो कॉमन मल्टिपल यह जो कॉमन नंबर दिख रहा है ग्यारा जब आप इस ग्यारा को इसमें से घटा दोगे तो आपको फाइनली अंसर मिल जाएगा आप जब बारा सो साथ को में से ग्यारा घटा दोगे तो कितना जाएगा नो यहाँ बचेगा कितना चैमिस बारा सो उननचास यह वो नंबर है जिसमें आप अगर अठाईस से भाग दोगे तो रिमेंडर बचेगा साथ, सत्रा 35 से दोगे इसमें भाग तो रिमेंडर क्या बचेगा 24 42 से दोगे तो बचेगा 31 63 से दोगे तो बचेगा बावन इसको आप इसमें से कैल्कुलेट करके एक बार देख लिजेगा कि ऐसा हो रहा है या नहीं तो इस तरह एक common multiple के कुछ सवाल मैंने कराए, कुछ basic आपको बता दिया मैंने, इसको आप बहुत अच्छे से prepare करिए, अगला जो lecture होगा, वो हमारा होगा HCF पे, highest common factor, महत्तम समपवर्थ पे अगला lecture होगा, उसके बाद मैं आपको LCM और HCF दोनों के combined question कराऊंगा, जो previous exam में पूछे गए हैं, और जो किस तरह के type बन सकते हैं, वो मैं आपको अगले lecture में, मतलब HCF के बाद के lecture में आपको कराऊंगा, इसके बाद का lecture HCF का होगा, वो भी आप ध्यान से देखिए, और उसके बाद में practice set भी कराऊंगा आपके लिए, ताकि आप जो concept पढ़ रहे हैं, उसको आप apply कर सके, और previous year के question papers भी कराऊंगा, जो railway में आए हैं, SSC में आए हैं, या banking में आए हैं, वो सारे question में आपको cover करा दूँगा, ताकि आपका concept भी मजबूत हो जाए, और exam में question कैसे आता है, वो भी आ को क्लेर हो जाए,